सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhana gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। बेल आइकन दबाना ना भूलें।
छोटे छोटे बच्चे जब चलना सीखते हैं ना, तो चलते हैं और गिरते हैं। चलते चलते क्या होते हैं? यदि कोई माँ अपने बच्चे को चलते में गिरने ना दे तो लिख के हमसे ले लो, वह बच्चा चलना सीख ही नहीं सकता, भले 10 और 20 साल का क्यों ना हो जाए। यदि चलते चलते वह गिरेगा नहीं, गिरेगा फिर खड़ा होगा, फिर चलेगा, गिरेगा फिर खड़ा, उसे स्वतंत्रता से छोड़ दो, वो खुद चलेगा। आप कब तक हाथ पकड़ के चलाओगे? एक बार पकड़ के चला दिया ना, हाथ पकड़ के दो बार चला दिया, अब उसे चलने दो, वो गिरेगा चलेगा, गिरेगा चलेगा, खड़ा होगा, उसे चलने दो, उसके पांव पे खड़ा होने दो। आपने यदि उसको गोद में लेकर चलना शुरू कर दिया, ना ना गिर ना जाए, गिर ना जाए, कोई माँ अपने बच्चे को गोद में लेके चले और चलने ही ना दे तो आपका बेटा अपाहिज हो जाएगा। ऐसा वाक्या हुआ है एक जगह। एक नानी थी, उसकी एक माँ थी, उसकी बेटी का बेटा हुआ, वो घुटनों के बल चले, खड़ा होने का प्रयास करे तो नानी पकड़ लेना, बेटा गिर जाएगा गिर जाएगा। वो तो बूढ़ी बैठी रहती थी, वो तो खुद चलती नहीं थी, और उसका नाती चले तो उठा के गोद में बिठाए, चलने ही ना दिया, चलने ही ना दिया। साल दो साल तक वो चलने का प्रयास किया, पकड़ ले पकड़ ले, वह बच्चा सच्ची अपाहिज, आज भी वो बच्चा है, आज 2021 में भी वो बच्चा है। उसने बच्चे ने ही हमें ये आप बीती बताई कि हमारी नानी ने हमें अपाहिज कर दिया। जब हमारे चलने का समय था पकड़ के रख लिया, गिरने नहीं दिया। ये तुम्हें जो लगता है ना कि तुम बेटों की ज्यादा हेल्प कर रहे हो ना, तुम बेटों को अपाहिज कर रहे हो। अरे बेटों को ज्ञान दे दो, उपदेश दे दो, सही रास्ता दिखा दो और छोड़ दो उनके बल पर, वो चलेंगे। नुकसान होगा फिर भरपाई होगी, नुकसान होगा फिर भरपाई होगी। वो व्यापार करना सीखेंगे अपने बल से, बिजनेस करना सीखेंगे अपने बल से, अपने पांव में खड़े होना सीखेंगे अपने। और जरा बाप का इंटरफियर रहा तो बच्चे को लगता पापा तो हैं, नुकसान फिर वो अपना नहीं समझता, पापा का नुकसान। और जब वो खुद करेगा तो वो अपना फायदा और अपना नुकसान मानेगा और वो नुकसान नहीं होने देगा। इसलिए बूढ़ों को ये समझ है, जिनको है वह तो जिम्मेदारी सौंप देते हैं बच्चों को, जिनको नहीं है वह बुढ़ापे तक ढोते रहते हैं। एक 80 साल के बूढ़े आदमी सब्जी लेके आ रहे थे, हमने कहा क्यों, आपका बेटा आपका नाती कहाँ? महाराज जी बच्चे घर में हैं, अभी पोता छोटा, हमारा पोता छोटा है। कितना छोटा है? 25 साल का है, छोटा, हाँ दूध पीता है माँ का, 25 साल का घोड़ा।
25 साल तक ये सब्जी का भाव नहीं पता कि सब्जी क्या भाव चल रही है। तुमने अपने बच्चों को कुछ करने दिया ही नहीं। सब तुम ही, सब्जी भी तुम ले आओ, खेती भी तुम कर लो, व्यापार भी तुम कर लो, पैसे भी तुम ही रख लो। ये बच्चे फिर क्या हो जाएंगे? नालायक हो जाएंगे। कोई जिम्मेदारी दी ही नहीं गई। मैं आपको समझा दूं मेरी मां, तुम्हारा बेटा 20 साल का हो, ध्यान से सुनना, तुम्हारा बेटा 20 साल का हो और 20 साल का हो जाए तो बच्चे के कंधे पर जिम्मेदारी दे दो। पढ़ना भी है और घर का ये काम भी करना, बिजनेस भी करना, ये सब तू संभाल। यदि उसे सही वक्त पर सही जिम्मेदारी दे दी गई तो उसका भविष्य बहुत उज्जवल होगा, और यदि सही वक्त पर सही जिम्मेदारी नहीं दी गई तो वह बिगड़ जाएगा, गलत संगत में शराबी बन जाएगा, जुआड़ी बन जाएगा, रास्ते से भटक जाएगा। इसलिए माँ बाप की गलती के कारण कई बच्चों का भविष्य बर्बाद हो चुका है। देखो, जीवन में सही समय पर सही निर्णय लेने की जरूरत होती है। हमारे शास्त्र कहते हैं कि जब बच्चे का जूता, जब बाप का जूता बच्चे के पांव में बराबर आने लग जाए, सुन लेना, जब बाप का जूता बच्चे के पांव में बराबर आने लग जाए तब बाप अपने बेटे के कंधे पे हाथ रख के कहे, बेटा अब हम तुम्हारे दोस्त हो गए, अब हमें अपना पिता ना समझना, अब हमें अपना बेस्ट फ्रेंड समझना, दोस्त समझना। बाप बाप तब तक बन के रहे जब तक बेटे का पांव बाप के पांव के बराबर नहीं हो गया। अब जूता 10 नंबर बाप को लगने लगा और जूता 10 नंबर बेटे को लगने लगा, मतलब अब बाप और बेटे का रिश्ता खत्म कर दो, दोस्त बन जाओ, एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड बन जाओ और दोस्त बन के अपने बेटे को समझाओ। तुम्हारी बेटी सयानी हो गई है, तुम्हारी बेटी की चप्पल अब तुम्हारे पांव में बराबर आने लगी है, मतलब अब बेटी से बेटी का संबंध ना रखो, अब अपनी बेटी को सहेली बना लो, सखी बना लो, अपनी फ्रेंड बना लो, और अपनी बेटी से माँ वाला रिश्ता ना रखो, सखी वाला रिश्ता रखो, सहेली वाला, ताकि आपकी बेटी आपका बेटा कोई भी गलत निर्णय ले तो बेझिझक आपसे कह सके। यदि आपने डराया कि मैं तेरी मां हूं, मैं तेरा बाप हूं, तो बच्चे गलत निर्णय लेते हैं, अपने मां बाप से शेयर नहीं करते, और वो छिप छिप के गलत करते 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 एक दिन उनका भविष्य खतरे में आ जाता है।